हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल suman familyyblog में। और सुबह की बारिश बहुत ज़्यादा आज सुबह हुई थी। हम लोग, क्योंकि आज छुट्टी थी स्कूल की बच्चों की, तो फिर मैं लेट उठी थी आज। और ये पता येलो पीले वाले मेंढक हैं, एकदम डार्क येलो कलर के, बच्चे सब देखने गए थे। और यहाँ कोई मतलब वो नहीं है ऐसी जगह, ये है स्कूल का प्लेग्राउंड। मैं पहले भी आपको वीडियो में बता चुकी हूँ। तो अब सरकारी है जगह, तो वो देखो कब बनती है, क्या होता है। हाँ, वो तो सरकार के ऊपर है। और किसी की प्राइवेट जगह होती तो वो अपना बना भी सकता था, सरकारी जगह है तो जब होगा तब काम होगा। तो आज का मौसम बहुत अच्छा, बहुत अच्छा हो रहा है सुबह सुबह। और फिर मैंने अपना डेली वाला रूटीन, झाड़ू वगैरह किया, चाय वगैरह सबको बना के दी। और उसके बाद में फिर मेरी हो रही है पूजा। और बेलपत्री मतलब बेल और पत्री और क्या होता है फूल, ये सब मुझे मेरे घर पे मालिन देने आती हैं। और यहाँ पे पूजा हो रही है। शंकर भगवान सबकी मनोकामनाएँ पूर्ण करें। सावन का पावन मतलब महीना है। और बस पूजा करने के बाद में फिर मैं नाश्ते की तैयारी कर ले रही हूँ। तो मैंने आलू काट के रखा है और मैं बनाऊँगी आलू की पकौड़ी। और हम नहीं खाएँगे आलू की पकौड़ी, मुझे अच्छी नहीं लगती हैं, तो मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। बच्चे एकदम रेडी हैं मेरे, तो बच्चों को अभी नहलाया नहीं है। मैंने कहा आज छुट्टी है तो आराम से आराम से सारा काम होता है। तो बस मैं बच्चों की पकौड़ियाँ बना लेती हूँ, फिर देखती हूँ कुछ और काम करूँगी। नाश्ता सबका हो जाए, पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा, सब लोग कहते हैं ना। तो यहाँ पे बच्चों की पकौड़ी सेकने वाले थोड़े से आलू बचे थे वो मैंने डाल लिए हैं, और प्याज और पालक मैंने पहले ही काट के धुल के रखा था। तो मैं बनाऊंगी पालक की पकौड़ी। मतलब दो तरीके की, तीन तरीके की हो गई ना, प्याज वाली भी हो गई इसमें, आलू भी वाली, पालक। और अब बनाऊंगी मैं इनकी थोड़ी अलग बनानी पड़ती हैं, वो मैं बाद में बताऊंगी। तो मैंने सारा पालक डाल लिया इसमें, हींग, जीरा, नमक, थोड़ी सी मिर्च डाली है रेड वाली। और पकौड़ियाँ वैसे भी अच्छी लगती हैं, जीरा वगैरह डाल लो, ज़्यादा नहीं, ताम जाम नहीं करती हूँ मैं। और बेसन थोड़ा कम लगा मुझे तो मैं बेसन और मिला लेती हूँ। बेसन भी मैंने पहले से छान के रखा है। तो बच्चों की पकौड़ियाँ मैं साथ में ही चलाती जा रही हूँ, देखती भी जा रही हूँ। बच्चे इंतज़ार में हैं, क्योंकि कितना भी जल्दी करो ना, छुट्टी वाले दिन थोड़ा काम लेट हो ही जाता है। क्योंकि मैं भी आराम से ही उठती हूँ सुबह को।
और पता नहीं कोई अचानक से आ गया तो मैंने सर पे चुन्नी डाल ली। और बच्चों की पकौड़ियाँ सीख चुकी हैं तो मैं और चटनी वगैरह मैंने कुछ नहीं बनाई है। तो बच्चों का टमाटर सॉस रखा था वो दे दिया, चाय तो उन्होंने ली नहीं, कहने चाय नहीं पीनी है मुझे। तो टमाटर सॉस के साथ में उनको पकौड़ियाँ दे दी। और फिर भैया की भी पकौड़ी सेक दी, पालक और प्याज वाली। अब इनकी मिर्च काट रही हूँ। ये हरी मिर्च हरी मिर्च वाली पकौड़ी हमेशा खाते हैं। खड़ी मिर्च ऐसे काट के इसमें डाल दो। और मुझसे तो एक ही दो खाएँगे। मन तो करता है, फिर मैं एक ही दो खा पाती हूँ, ये तो पूरी खाएँगे। तो इनकी पकौड़ियाँ सेक दी मैंने। एकदम मौसम भी एकदम पकौड़ियों वाला है ना। और फिर बस मैंने तहड़ी बनाई थी, कुछ नहीं, ये मैंने दो कटोरी बेसन लिया है। तो बस नहाने के बाद में ये सुबह का रूटीन, क्योंकि बच्चों की दो दिन की छुट्टियाँ थी ना इस वजह से। तो फिर ज़्यादा हैवी वाला नाश्ता जिस दिन बच्चों की स्कूल होता नहीं बना पाती हूँ। बच्चे चले जाते हैं, फिर मन भी नहीं करता। तो फिर एक कटोरी में दही लिया है, ये दही मैंने घर पे बनाया था। तो एक कटोरी दही लिया है। थोड़ा सा नमक डालूँगी, क्योंकि मैं, हम हमेशा तौल के नहीं करते हैं कि ये इतना इतना। तो मैं अपनी फैमिली के हिसाब से सबको पता होता है कि हमारी फैमिली में कितने लोग हैं, कितनी चीज़ बनेगी। बस इसमें थोड़ी सी एक डेढ़ चम्मच चीनी और उसके बाद में थोड़ी सी रिफाइंड और इसको अच्छे से मिला के मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, बैटर ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। और बस इसको अच्छे से मिला के मैंने रख दिया है। ये देखिए, पकने के लिए रख दिया है मैंने। इसमें पानी कढ़ाई में डाल दिया था, पानी खौल जाए ना उसके बाद में रखते हैं और फिर एकदम गैस को स्लो कर देते हैं। तो मैं ढक देती हूँ। चाय वगैरह एक बार तो हमारी हो चुकी है, अब नाश्ते के साथ लूँगी। तो यहाँ पे मेरा ढोकला हो चुका है बन के रेडी, तो मैं काट रही हूँ ढोकले को। और बस ढोकला मैंने काट लिया है और बस तड़का बना ले रही हूँ फटाफट से। इसमें राई का, हरी मिर्च का तड़का लगा दे रही हूँ। बच्चों के लिए सिंपल सा ही पहले निकाल दिया था, ये देखिए। और बच्चों के लिए निकाल देती हूँ, उसके बाद मैं तड़का लगाऊंगी। बच्चों का सिंपल सा निकाल दिया था कि वो टमाटर सॉस के साथ अपना, और चाय भी थोड़ी दे दी थी। और इसी के साथ में आप लोग भी आ जाइए नाश्ता करने के लिए। इसी के साथ मैं वीडियो का एंड कर रही हूँ। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको डेली डेली मिलती रहे। कमेंट करिएगा कि ढोकला मेरा कैसा बना था, पकौड़ियाँ कैसी बनी है। राधे राधे।